हेलो स्टूडेंट्स, सो आज हम करेंगे न्यू चैप्टर स्टार्ट और डिमांड और डिमांड एनालिसिस को हमने कंप्लीट किया और अब हम प्रोडक्शन और जो factors of production, laws of production उनके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो देखिए, सबसे इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करना चाहूँगा। सबसे पहली बात देखिए डाउट्स के रिलेटेड, ठीक है। अगर एमसीक्यूज़ के रिलेटेड डाउट है तो आप वो सर को स्क्रीनशॉट सेंड करके या अपना मैसेज लिख के एमसीक्यू या कोई भी डाउट हो मुझे फॉरवर्ड कर सकते हैं या कमेंट में भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद दूसरी बात देखिए, सिर्फ वही डाउट्स पूछिए जो लेक्चर्स मैंने कंप्लीट किए और जो लेक्चर्स मैं अभी पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। जैसे कल कोई डाउट आया था वो जीडीपी जीएनपी के रिलेटेड था, तो अभी मैं जीडीपी जीएनपी पे नहीं आया। जब हम पे आएंगे हम उसको उस टाइम डिस्कस कर लेंगे अच्छे से, ठीक है। तो उसके बाद और दूसरी बात जो है कि आपने एमसीक्यूज़ का बोला था, तो may be last time, last में जब सिलेबस ख़त्म होगा, देखिए टेन एमसीक्यूज़ को आप डिस्कस करना थोड़ा सा फिर सिलेबस में टाइम लग सकता है, ठीक है। तो लास्ट में हम इनको डिस्कस कर लेंगे, लेकिन अगर आपको डाउट हो you can ask on the phone या फिर कमेंट में भी, ठीक है। तो अब कुछ डाउट्स मैं लेना चाहूँगा जो आए थे, ठीक है। देखिए पहला डाउट था कि एक स्टूडेंट का कि अगर यहाँ पे ये मैं लॉ ऑफ सप्लाई है, ठीक है, तो लॉ ऑफ सप्लाई के मुताबिक अगर प्राइसेस राइज कर रही है तो जो प्रोडक्शन है वो इंक्रीज हो रही है, ठीक है। हाँ, फर्म की जो मोटिवेशन है वो बढ़ती है प्रोडक्शन की, क्वांटिटी सप्लाइड, ठीक है, मतलब फर्म ज़्यादा से ज़्यादा सप्लाई करेगी अगर प्राइसेस इंक्रीज होंगी। तो ये प्राइसेस जो है यहाँ पे, ये मैं मान रहा हूँ मार्केट प्राइसेस, ठीक है, मार्केट प्राइसेस, ठीक है, मार्केट प्राइसेस, ओके। Now इस प्राइस में देखिए जो उनका सवाल था कि लेकिन टैक्सेस इंक्रीज होने से फर्म जो है कम क्वांटिटी सप्लाई करती है, तो उसका रीज़न क्या है। टैक्सेस देखिए, ये पहले ये, ये जो यहाँ पे पी है ये प्राइस है, ये टैक्स नहीं है, ये खाली प्राइस है और ये मार्केट प्राइस है। तो प्राइस का मतलब है जो कंज्यूमर्स विलिंग है पे करने के लिए, ठीक है। मार्केट में कंज्यूमर्स अगर ज़्यादा विलिंग है पे करने के लिए तो फर्म ज़्यादा प्रोडक्शन करेगी, ठीक है। तो अब हम देखते हैं टैक्सेस का क्या असर होगा फर्म पे। तो मान लीजिए इस प्राइस पे फर्म सप्लाई कर रही है, ठीक है, इस प्राइस पे फर्म सप्लाई कर रही है, ये मान लीजिए पॉइंट ऑफ कोई भी ए, ठीक है, ए पॉइंट पे फर्म सप्लाई कर रही है, तो कोई ना कोई प्रॉफिट कमा रही होगी फर्म, ठीक है। तो जो प्रॉफिट होगा फर्म का वो होता है किसके बराबर, revenue minus cost of production, CP, ठीक है।
तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन अगर अब बढ़ जाएगा, टैक्सेस राइज होने से क्या होगा, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, क्योंकि टैक्स लायबिलिटी है, टैक्स प्राइस नहीं है, टैक्स एक लायबिलिटी है, ठीक है। तो प्राइसेस जो कंज्यूमर्स देना चाहती है और टैक्सेस जो गवर्नमेंट इंपोज कर रहा है लायबिलिटी फर्म पे, ठीक है। तो ये टैक्सेस राइज करने से क्या होगा, ये कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, तो प्रॉफिट जो है डिक्रीज होगा, ठीक है, कम आएगा, ठीक है। तो इस प्राइस ए पॉइंट पे अगर अब टैक्सेस इंक्रीज हुए तो फर्म कम फर्म की सप्लाई वो कम होगी, ठीक है। मान लीजिए ये शिफ्ट करेगी सप्लाई को तो यहाँ तक, ठीक है, यहाँ सप्लाई आएगी, ठीक है। जैसे ऐसे हम दिखा सकते हैं इसको, अगर ये है वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस और ये सप्लाई कर्व, ठीक है। तो टैक्सेस राइज होने से ये जो है सप्लाई को मे बी शिफ्ट कर सकती है थोड़ा, ठीक है। तो पहले यहाँ तक यहाँ प्रोडक्शन कर रहा था, इस प्राइस पे फर्म यहाँ तक प्रोड्यूस कर रही थी, लेकिन टैक्सेस राइज होने से फर्म खाली यहाँ तक प्रोड्यूस करेगी, ठीक है, यहाँ तक प्रोड्यूस करेगी, ओके। तो I hope क्या अब उनको समझ आया होगा, प्राइस जो है वो मार्केट प्राइस है वो और टैक्स जो है वो एक लायबिलिटी है, प्राइस अलग है टैक्स अलग है। तो हम टैक्स का इफेक्ट देख रहे थे इस पी पे क्या आएगा, ठीक है, इस, इस सॉरी हम टैक्स का इफेक्ट देख रहे थे इस क्वांटिटी सप्लाइड पे क्या आएगा, ठीक है, क्वांटिटी सप्लाइड पे क्या आएगा। तो ये प्राइस, ये मार्केट प्राइस है, ये हम कांस्टेंट रख रहे थे, इसके साथ हमारा कुछ नहीं है। मार्केट में मान लीजिए प्राइसेस सेम है, जैसे मैंने बोला अभी यहाँ पे ए मान लीजिए यहाँ पे प्रोडक्शन कर रहा था, लेकिन टैक्सेस राइज होने से उसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ गया तो वो अपनी सप्लाई कट कर सकती है। तो ये इसका रीज़न था। उसके बाद दूसरा डाउट था रिलेटेड टू this perfect, हाँ परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड मैंने जब पढ़ाया था उसमें मैंने बोला था, उसमें ई जो होता है, देखिए ई होता है, एक क्या आया था ई ग्रेटर देन वन, उसके बाद E less than one and then E हम मान सकते हैं E E less than one, E greater than one, okay. तो और क्या आया था इसमें जो परफेक्टली इलास्टिक में आएगा, E is equal to one, ठीक है, मतलब परसेंटेज चेंज इन, अगर हम लिखे क्वांटिटी डिमांडेड, ठीक है, percentage change in Q D divided by percentage change in change in price, ठीक है। अगर परसेंटेज चेंज इन प्राइस में चेंज आ रहा है लेकिन इसमें चेंज नहीं आ रहा है, कोई चेंज नहीं आ रहा है, तो ई क्या आएगा, सॉरी ये तो फिर ये फिर ज़ीरो आएगा, है ना, zero, sorry E will be equal to zero, है ना। देखिए प्राइस में चेंज आया लेकिन इस डिमांड में कोई चेंज नहीं आया, तो यहाँ पे ज़ीरो चेंज और यहाँ पे कोई चेंज अगर आया भी तो आंसर ज़ीरो आएगा। तो E will be equal to, E किसके बराबर आएगा हमें, ज़ीरो के बराबर, ठीक है। तो इसका मतलब था ये हमने मानी थी परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड, ठीक है। तो इसका मतलब देखिए उनका क्वेश्चन था अब कि आपने साल्ट की एग्जांपल दी, लेकिन रियल लाइफ में परफेक्शन पॉसिबल नहीं है, तो बिल्कुल सही है। देखिए अगर हम ब्रॉडर अप्रोच की बात करें, ब्रॉडर अप्रोच मतलब मान लीजिए बहुत सारे कंज्यूमर्स की बात करें, ठीक है, तो maybe with change in price वो साल्ट का यूज़ थोड़ा कम करे, ठीक है, वो साल्ट का यूज़ कम करे, ठीक है, साल्ट का यूज़ यूज़ कम करे, तो ऐसे कुछ कर्व आएगी, ज़्यादा फ्लैटर नहीं आएगी, ठीक है। लेकिन अगर हम अब एक कंज्यूमर की खाली बात कर रहे हैं, एक कंज्यूमर की बात कर रहे हैं, नैरोअर अप्रोच, ठीक है, तो मे बी वो साल्ट में कितनी क्वांटिटी चेंज करेगा, ज़्यादा तो नहीं करेगा, प्राइसेस हम मान रहे हैं कि नॉर्मली है, इसका मतलब तो नहीं है ना कि वो साल्ट खाना छोड़ देगा, तो प्राइसेस में चेंज भी आएगा तो क्वांटिटी डिमांड पे ज़्यादा चेंज कुछ नहीं आएगा, तो ये हम नेग्लिजिबल चेंज मानते हैं, जैसे एक्स टेंड्स टू ज़ीरो, तो ये टेंड करता है towards perfection, more close to perfection, not exactly perfect. Okay, I hope ये आपको समझ आया होगा। नाउ नेक्स्ट थिंग टुडे, आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं अब प्रोडक्शन, ठीक है। तो इसमें जो हम देखिए पहले जो हम प्रोडक्शन में टॉपिक्स डिस्कस करेंगे, इन्होंने दिया है production and laws of production, तो उसके लिए हम डिस्कस करेंगे एक तो प्रोडक्शन क्या होता है, ठीक है, production function, cost of production, revenue, factors of production, long run, short run, total product, ठीक है। तो law of diminishing marginal product भी देख लेंगे, ठीक है। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल हम डिस्कस कर लेंगे आज प्रोडक्शन। प्रोडक्शन का मतलब क्या है, देखिए अब मैंने आपको एग्जाम्पल आप ले लीजिए, बहुत कोई फर्म है, ठीक है, कोई फर्म है, कोई फार्मर है, ठीक है, कोई फार्मर है, कोई रिक्शा पुलर है, ठीक है, रिक्शा पुलर जो साइकिल वाइकल चलाता है, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, ये कुछ काम करते हैं और उससे कुछ प्रोडक्शन होती है। जैसे फर्म कुछ मान लीजिए आप कार कार की कोई फैक्ट्री, ठीक है, तो वो क्या कर रहे हैं, वो प्रोडक्शन कर रहे हैं कार्स की, फार्मर प्रोड्यूस कर रहा है क्रॉप्स, और जो ये रिक्शा पुलर है ये क्या कर रहा है, ये कोई सर्विस दे रहा है, रिक्शा चला रहा है। तो इन तीनों में कॉमन क्या है, ये प्रोडक्शन कर रहे हैं। तो production of goods and services होता है इन द इकोनॉमी. लेकिन उसको सेट यूज़ क्या कर, यूज़ कौन सी चीज़ें हम करते हैं, those are called inputs, ठीक है, इनपुट्स। तो इनपुट से प्रोड्यूस होते हैं, इनपुट्स जब हम यूज़ करते हैं इनपुट्स, तो उनसे उससे प्रोड्यूस होता है आउटपुट, ठीक है, आउटपुट। अब मान लीजिए कोई भी फार्मर है, ठीक है, वो यूज़ करता है फर्टिलाइज़र, लैंड, ठीक है, इसी तरह लेबर, ऐसे ही बहुत सारे फैक्टर्स जिन पे जो वो यूज़ कर रहा है लैंड पे, तो ये क्या है सारे इनपुट्स, ठीक है, इनपुट्स। तो इनपुट से क्या होती है प्रोडक्शन, क्रॉप्स रेस होते हैं, तो वो क्या है आउटपुट, ठीक है। तो इनपुट से उसने जनरेट किया आउटपुट। अब क्या होता है कि कुछ चीज़ें किसी फर्म के लिए आउटपुट हो सकती है और दूसरी फर्म के लिए वो इनपुट हो सकती है। जैसे आप मान लीजिए सीविंग मशीन, ठीक है, Sewing machine sewing machine जैसे जो जिस कपड़ा सिलाने का मशीन जो होता है, अगर हम उसकी एग्जांपल ले लें, देखिए कोई फर्म मान लीजिए ये सीविंग मशीन्स बना रही है, तो उस फर्म के लिए सीविंग मशीन आउटपुट है, ठीक है, वो वहाँ पे स्टील यूज़ कर रहे हैं, बाकी नीडल्स जो भी है वो यूज़ कर रहे हैं, तो वो उनके लिए इनपुट्स है और सीविंग मशीन उनके लिए आउटपुट है। तो ये सीविंग मशीन टेलर के लिए मगर क्या है, फर्म के लिए जिसने उसको बनाया उनके लिए इनपुट, उनके लिए आउटपुट था, लेकिन जो टेलर है for him it is output, ठीक है, फॉर हिम टेलर के लिए ये इनपुट होगा। ओके, now second thing, इसके बाद ये तो इनपुट और आउटपुट का हो गया। और एक चीज़ मैं आपसे डिस्कस करना चाहूँगा, जब भी हम प्रोडक्शन को हम प्रोडक्शन को डिस्कस करते हैं तो हम इसको मानते हैं इंस्टेंटेनियस। तो इंस्टेंटेनियस का मतलब क्या है, देखिए अगर ये, अगर ये प्रोडक्शन है, ठीक है, तो यहाँ से हो रहा है, ये मान लीजिए आप प्रोडक्शन, ठीक है, प्रोडक्शन एंड मान लीजिए कोई सॉरी इनपुट्स से प्रोड्यूस हो रही है आउटपुट्स, इनपुट्स यूज़ करके हम प्रोड्यूस क्या कर रहे हैं, आउटपुट, इनपुट्स को यूज़ करके हम प्रोडक्शन कर रहे हैं, इनपुट्स और प्रोडक्शन I N P. लेकिन इसको हम मानते हैं इंस्टेंटेनियस। इंस्टेंटेनियस का मतलब है हम टाइम लैग नहीं मानते हैं बिटवीन इनपुट्स और प्रोडक्शन के दरमियान, हम टाइम लैग ज़्यादा नहीं मानते। जैसे बलून को आपने आप हवा भरो उसमें तो साथ ही फैल जाता है, तो ये होता है इंस्टेंटेनियस। तो इंस्टेंटेनियस क्यों मानते हैं, क्योंकि देखिए ऊपर हमें कुछ फैक्टर्स जो है जब हम इनको इंस्टेंटेनियस मानते हैं, हम ये इसलिए ताकि मतलब जो मार्केट डिप्रिसिएशन एटसेट्रा उसका हम प्रोडक्शन में नहीं मान रहे हैं, तो इसीलिए हम इसको इंस्टेंटेनियस मान रहे हैं। हम मान रहे हैं कि मतलब सेम कंडीशंस में जहां इनपुट्स हो रहे हैं उन्हीं कंडीशंस में आउटपुट प्रोड्यूस हो रहा है। मतलब अगर जैसे आप एग्जांपल ले लीजिए थोड़ी बहुत, आप मान लीजिए इन्फ्लेशन की, इन्फ्लेशन का मतलब क्या है, इन्फ्लेशन का मतलब है प्राइसेस राइज कर रही है मार्केट में बहुत, तो इनको बाद में डिस्कस कर लेंगे। आप मान लीजिए फिलहाल इन्फ्लेशन की कंडीशन है, तो अगर हम अब इनपुट्स यूज़ कर रहे हैं और उससे प्रोड्यूस कर रहे हैं आउटपुट, प्रोडक्शन कर रहे हैं, ठीक है, तो इन्फ्लेशन का असर इनपुट्स पे भी आएगा और प्रोडक्शन पे भी आएगा। तो हम ये मान के चलते हैं कि इंस्टेंटेनियस इसलिए मानते हैं ताकि मतलब ये इन्फ्लेशन का इफेक्ट इनपुट पे भी सेम रहे और आउटपुट पे भी सेम रहे, ये चेंज ना हो, ठीक है, इन प्रोडक्शन प्रोसेस, ठीक है, तो इसलिए हम इसको इंस्टेंटेनियस मानते हैं। ओके, अब हम कुछ थोड़ी टर्म्स डिस्कस कर लेंगे। तो प्रोडक्शन का आपको समझ आया होगा, प्रोडक्शन का मतलब है जो गुड्स और सर्विसेज इकॉनमी में है, जो, जो, जो उससे प्रोड्यूस होता है, इनपुट से जो आउटपुट्स प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है, गुड्स और सर्विसेज से जो बाकी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस होती है, <coughs> that is called production, ठीक है। तो जैसे फार्मर की एग्जांपल ले लीजिए आप, ठीक है, फार्मर की एग्जांपल, फार्मर यूज़ करता है ऑन his land, fertiliser, ठीक है, इसी तरह एग्रीकल्चरल इम्प्लीमेंट्स, लेबर, तो ये all these are all inputs for an farmer, ठीक है। तो उसके बाद कॉस्ट ऑफ इनपुट्स जो है, अब क्या होता है, ये इनपुट्स जो है फार्मर को इनके लिए तो इसको तो कुछ ना कुछ परचेज करना पड़ेगा, फर्टिलाइज़र परचेज करना पड़ेगा। इसी तरह फार्मर को ये लैंड जो है उसके लिए या जो उसके लिए ये इम्प्लीमेंट्स है ये उसको परचेज करने पड़ेंगे, ठीक है। तो इसको हम अब इन चीज़ों को हम क्या कहते हैं, इन इसको हम कहते हैं कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। तो प्रोडक्शन के लिए जो फैक्ट इनपुट्स उसने यूज़ किए उन पे जो कॉस्ट आया तो उसको हम कहते हैं कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, ठीक है। तो उसके बाद जैसे मान लीजिए यहाँ पे कोई फार्मर है, ठीक है, इसने फर्टिलाइज़र खरीदा, ठीक है, दस रुपये का कुछ भी, <clears throat> पाँच रुपये के इम्प्लीमेंट्स और मान लीजिए दस रुपये का लेबर, तो ये इसके ten plus five plus ten, ten ten twenty plus twenty five, इसका क्या है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, ठीक है। तो अब इसका रेवेन्यू जो है, रेवेन्यू क्या आना चाहिए, वो अगर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन से ज़्यादा आएगा तो प्रॉफिट है, कम आएगा तो लॉस है, ठीक है। तो अब थोड़ा रेवेन्यू को डिस्कस करते हैं। तो सिंपल मैं आपको एक इक्वेशन दिखाता हूँ, सिंपल टर्म्स है, डेली लाइफ में यूज़ होती है। Revenue is equal to revenue for the firm क्या होता है, ठीक है। तो सॉरी, यहाँ पे आप रख लीजिए प्रॉफिट ऑफ द फर्म क्या आएगा, प्रॉफिट ऑफ द फर्म, तो वो आता है रेवेन्यू में से हम माइनस करेंगे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, ठीक है। तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जब रेवेन्यू में से माइनस होगा तो वो आता है प्रॉफिट फॉर द फर्म, ठीक है। प्रॉफिट फर्म के लिए क्या है, रेवेन्यू में से कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन माइनस करेंगे, ठीक है। तो अगर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाएगा तो प्रॉफिट कम आएगा, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम होगा तो रेवेन्यू ज़्यादा आएगा, ठीक है। तो ये कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जैसे फार्मर के लिए फर्टिलाइज़र, बाकी तो किसी कार मैन्युफैक्चरर के लिए एल्यूमिनियम, पेंट एटसेट्रा, तो वो उसके लिए इनपुट्स का जो कॉस्ट है वो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है। और जो उससे रेवेन्यू जनरेट होता है, जो वो सेल कर रहे हैं या जो सर्विस दे रहे हैं, उससे जो टोटल जनरेट होता है that is called revenue, ठीक है, रेवेन्यू। तो रेवेन्यू में से कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन माइनस करो तो निकल आएगा प्रॉफिट। तो रेवेन्यू क्या है अब, रेवेन्यू क्या है अब, sale and purchase of goods. आप मान लीजिए जो भी कोई प्रोडक्शन यूनिट है वो क्या, वो कौन सा काम कर रहा है, ठीक है, वो कौन सा काम कर रहा है उसको हम कहते हैं रेवेन्यू। वो अगर वो कोई मतलब आप शॉपकीपर की एग्जांपल ले लीजिए, वो कुछ बेच रहा है तो जो उससे टोटल जनरेट हो रहा है रेवेन्यू आ रहा है। तो रेवेन्यू में कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इंक्लूड होता है, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, रेवेन्यू में कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इंक्लूड होता है, लेकिन प्रॉफिट को निकालने के लिए रेवेन्यू में से हम कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बाहर निकालते हैं, ठीक है। तो प्रॉफिट होता है सीधे अब जो मतलब फर्म फर्म को जो भी गेन जो भी वो कमाए कमाएगी from the sale and purchase of goods and services तो उसको हम कहते हैं प्रॉफिट ओके तो इसके बाद और कुछ I hope कि ये टर्म्स आपको समझ आई होंगी, ठीक है? Now I will like to discuss with you the production function ठीक है? देखिए, अब जो मतलब यहाँ पे प्रोडक्शन हो रही थी प्रोडक्शन यूजुअली इसमें फैक्टर्स यूज़ होते हैं अब, ठीक है? वो हम देखेंगे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में अच्छे से फिर। जैसे लैंड हुआ लेबर हुआ, ठीक है? कैपिटल हुआ entrepreneurship land labour capital these are the factors of production fact जो मतलब फैक्टर्स यूज होते हैं इन द प्रोडक्शन प्रोसेस उनको हम कहते हैं फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन ठीक है? जैसे फार्मर के एग्जांपल लैंड लेबर जो भी उसने यूज़ किया तो उसको हम कहते हैं, इनको हम कहेंगे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन कौन कौन फैक्टर्स प्रोडक्शन में यूज़ हो रहे हैं? That is those are called factors of production now production function का मतलब क्या है? देखिए, अब मेरी तरफ आप थोड़ा ध्यान रखिएगा। देखिए for the sake of simplicity हम फार्मर की एग्जांपल ले लेंगे, ठीक है? हम फार्मर की एग्जांपल ले लेंगे और हम ये मान के चलेंगे कि मतलब वो दो ही इनपुट्स उसको यूज़ करने पड़ते हैं कुछ प्रोड्यूस करने के लिए, ठीक है? अब मान लीजिए क्यू हम यूजुअली रिप्रेजेंट करता है आउटपुट इन द इकोनॉमी ठीक है? आउटपुट जो निकलता है किसी भी फर्म से, कोई भी फार्मर जो कुछ प्रोड्यूस करता है वो होता है क्यू। तो देखिए आउटपुट का ये होता है आउटपुट, ठीक है? नाउ हमने माना कि आप मान लीजिए फार्मर वो दो ही इनपुट्स, हम for the sake of simplicity हम मानते हैं कि वो दो ही इनपुट्स अपनी लैंड पे यूज़ कर रहा है, खर्च कर रहा है, ठीक है? मान लीजिए एक तो कैपिटल कुछ और लैंड, ठीक है, कुछ भी रख लीजिए, के एंड एल, कैपिटल और लैंड, ठीक है। तो ये दो इनपुट्स वो यूज़ कर रहा है प्रोडक्शन प्रोसेस में। अब जो आउटपुट, जो प्रोडक्शन फंक्शन हमें क्या कहती है, प्रोडक्शन फंक्शन ये कहती है कि ये जो दो इनपुट्स है ये प्रोडक्शन में यूज़ होंगे, ठीक है, लेकिन इन दो फैक्टर्स से, इन दो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन से आप मैक्सिमम कितना प्रोड्यूस कर पाओगे, that is the production function, ठीक है। प्रोडक्शन का फंक्शन का मतलब है मैक्सिमम इनसे कितना प्रोड्यूस हो सकता है, के और एल से मैक्सिमम कितना प्रोड्यूस कर सकता है फार्मर, ठीक है। तो अगर वो के और एल को यूज़ करके मान लीजिए वो करता है प्रोड्यूस ट्वेंटी के जी ऑफ वीट, ठीक है, ट्वेंटी के जी ऑफ वीट या राइस, कुछ भी वीट मान लीजिए, के और एल को यूज़ करके, तो इसका मतलब है हम ट्वेंटी मैक्सिमम मान रहे हैं, ट्वेंटी के ऊपर वो प्रोडक्शन नहीं कर सकता। तो यहाँ हम एज्यूम करते हैं कि ये जो के और एल है ये ये एफिशिएंटली यूज़ होते हैं। तो एफिशिएंटली का, एफिशिएंटली यूज़ होने का मतलब है ये पूरे यूज़ हो रहे हैं, ठीक है। तो ये है प्रोडक्शन फंक्शन, ठीक है। तो जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है Q is equal to L into K into L ठीक है? Q is equal to K into L ठीक है? के टाइम्स एल तो यहाँ पे हम मान रहे हैं कि क्यू जो जो मैक्सिमम कितना प्रोड्यूस कर सकता है फार्मर ठीक है? टोटल कितना प्रोड्यूस कर सकता है using this K and L ठीक है? ये अगर हम, अगर आप किसी इनपुट यहाँ से मान लीजिए आप इनपुट्स ठीक है? यहाँ से मान लीजिए आउटपुट ठीक है? मान लीजिए ये के और एल जब यूज़ हुए यहाँ तक दोनों इनपुट्स हम मान रहे हैं सपोज़ और आउटपुट फर्म का मान लीजिए यहाँ तक आया, ठीक है? यहाँ तक आउटपुट आया फर्म का, ओके? ये। तो मान लीजिए इस इतने ही इनपुट्स फार्मर के पास थे तो मैक्सिमम इनपुट्स फार्मर ने कितने यूज़ किए और उससे कितनी प्रोडक्शन हुई? ये पॉइंट जो मैं बना रहा हूँ, ये शेडेड तो ये मान लीजिए ये प्रोडक्शन थी तो मैक्सिमम इतनी ही प्रोडक्शन होगी, इससे आगे नहीं होगी, ठीक है? तो प्रोडक्शन फ़ंक्शन दिखाती है मैक्सिमम कितना प्रोड्यूस कर सकती है कोई फर्म, कोई फार्मर, कोई भी प्रोडक्शन यूनिट, ठीक है? तो सिंपल आप याद रखिएगा Q is equal to Q is equal to K times L ठीक है? तो यहाँ हमने दो ही फैक्टर्स लिए के कैपिटल और लैंड तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करने से जो आउटपुट निकलेगा मैक्सिमम कितना प्रोड्यूस कर सकता है, उसको हम कहते हैं प्रोडक्शन फ़ंक्शन ठीक है? नाउ यहाँ पे और दूसरा बात, दूसरी बात प्रोडक्शन फ़ंक्शन में हम एज्यूम करते हैं कि जो के और एल है वो एफिशिएंटली यूज़ हो रही है। जब एफिशिएंटली यूज़ होंगे तभी तो मैक्सिमम आउटपुट देंगे, ठीक है? नाउ तो उससे ऊपर आउटपुट नहीं आएगा, के और एल से ऊपर आउटपुट नहीं जा सकता। ये हम मानते हैं कि मैक्सिमम थ्रेशोल्ड है जहाँ तक आउटपुट प्रोड्यूस हो सकता है, ठीक है ना। उसके बाद है टेक्नोलॉजी एंड आउटपुट, ठीक है। यहाँ पे आप देख लीजिए, देखिए टेक्नोलॉजी एंड आउटपुट, इसका मतलब है टेक्नोलॉजी और आउटपुट का मतलब है कि विद चेंज इन टेक्नोलॉजी, ठीक है। अब तो हमने देखा कि यहाँ पे के और एल मैंने, हमने माना था के और एल, ठीक है, कैपिटल और लैंड, कैपिटल और लैंड जब हम दो इनपुट्स यूज़ कर रहे थे तो कोई ना कोई क्यू आउटपुट निकल रहा था, ठीक है। लेकिन अब आउटपुट चेंज कैसे होगा, ठीक है, ये मैक्सिमम प्रोडक्शन इसने कुछ की तो ये आउटपुट चेंज होगा विद चेंज इन टेक्नोलॉजी, ठीक है। अगर टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट मतलब नॉलेज, स्किल्स, बाकी वो चीज़ें बढ़ जाएं तो प्रोडक्शन इंक्रीज हो सकती है, तो प्रोडक्शन इंक्रीज कर सकती है, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे प्रोडक्शन कर रहा था mainly due to technological change, यहाँ पे प्रोडक्शन कर सकता है, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं विद चेंज इन टेक्नोलॉजी हम आउटपुट प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए आप इसकी सिम, सिंपल एग्जांपल आप याद रखोगे, यहाँ जो चेंज इन टेक्नोलॉजी है, आप मान लीजिए, देखिए आप अगर कश्मीर की बात करोगे इन नाइनटीन हंड्रेड एंड सेवेंटीज़ की बात करोगे या फिफ्टीज़ की बात करोगे तो जो प्रोडक्शन थी बिल्कुल कम थी, बहुत ज़्यादा कम थी, सेल्फ सफिशिएंट तो नहीं थी, आज भी उतना सेल्फ सफिशिएंट नहीं है इन टर्म्स ऑफ राइस अगर कश्मीर की बात करें तो नाइनटीन सेवेंटीज़ में बिल्कुल प्रोडक्शन कम थी, ठीक है, बहुत ज़्यादा कम थी।
लेस प्रोडक्शन तो तब अगर हम अब इसकी ये निकालते production function Q is equal to K into L मान लीजिए कोई लैंड हम कंसिडर कर रहे हैं नाइनटीन सेवेंटीज़ में, उसका के इंटू एल निकाल लीजिए तो कोई ना कोई आउटपुट आएगा, ठीक है? कुछ ना कुछ यूनिट्स तो आउटपुट आएँगे सपोज़ वन आया, ठीक है? लेकिन अब आप इसी लैंड को आज ये मान लीजिए नाइनटीन सेवेंटीज़ तो ये कोई लैंड था, मान लीजिए इसमें आउटपुट हम देख रहे हैं नाइनटीन सेवेंटीज़ में के इंटू एल ठीक है? Q Q is equal to K into L ठीक है? अब मान लीजिए टू थाउज़ेंड ट्वेंटी ठीक है? तो Q into K into L तो ये आउटपुट और ये आउटपुट ये तो वेरी होगा लैंड तो सेम है। देखिए नाइनटीन सेवेंटीज़ में जो लैंड थी वही ट्वेंटी ट्वेंटी में है, उतनी ही लैंड है। लेकिन जो वहाँ आउटपुट आया था नाइनटीन सेवेंटीज़ में और जो यहाँ आउटपुट आएगा उसमें बहुत वेरिएशन होगा। तो वेरिएशन कैसे होगा? तो यहाँ जो पार्ट प्ले किया, ये चेंज कैसे आया? ये आया ड्यू टू टेक्नोलॉजी, ठीक है, टेक्नोलॉजिकल चेंज, क्योंकि देखिए फर्टिलाइजर्स आ गई, ठीक है, नई नई एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस आ गई, तो प्रोडक्शन इंक्रीज हो गई, ठीक है। तो इसको हम कह सकते हैं this is due to change in technology हम जो है प्रोडक्शन इंक्रीज कर सकते हैं। तो अब नटशेल में यहाँ पे क्या बनता है रिजल्ट, क्यू जो होती है, आउटपुट जो होता है वो होता है function of land and factors of production, function of factors of production. आपको मैंने पिछली बार भी बोला था y is equal to f of x, ठीक है। तो x independent variable है और y dependent variable है। X change करने से y का कोई डेफिनेट वैल्यू आएगा, ठीक है। X हमारी मर्जी है, जो हम वैल्यू करते पुट वो, तो y का कोई डेफिनेट वैल्यू आएगा। तो ऐसे ही यहाँ पे q is equal to f of L K, ठीक है। मतलब ये फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन चेंज करने से आप q को चेंज कर सकते हो, है ना। अगर हम लैंड कम कर दे तो कम प्रोडक्शन होगी, कैपिटल को बढ़ा दें और लैंड सेम रख ले तो प्रोडक्शन इंक्रीज होगी, ऐसे ही, ठीक है। तो ये जो प्रोडक्शन है ये होती है function of factors of production, ठीक है। तो ये मे भी पूछा जा सकता है Q is equal to, so it is function of land and capital. क्यों? क्योंकि मतलब लैंड और कैपिटल इनपुट्स पे ही हम काम कर सकते हैं, उनको इम्प्रूव कर सकते हैं, उनके उनको एफिशिएंट बना सकते हैं, उनको ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, तो क्यों इंक्रीज हो सकता है, ठीक है। तो आउटपुट डिपेंड करता है ऑन the inputs, ठीक है। इनपुट्स में हम अगर एफिशिएंसी ला रहे हैं तो आउटपुट ज़्यादा निकलेगा, ठीक है। तो डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट, डिपेंडेंट यहाँ पे अब इंडिपेंडेंट क्या है, एल एंड की, ठीक है। हम हम तक है, जितनी लैंड यूज़ करें उतनी कैपिटल हम तक है, जितना लगाए उतना, लेकिन आउटपुट डिपेंड करेगा ऑन the inputs, ठीक है। तो आउटपुट डिपेंड किन पे करता है, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन पे, ठीक है। तो ये I hope कि आपको समझ आया होगा। टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट का भी मैंने आपको बोला। तो अब आप ये देखिए, ये टेबल मैं थोड़ा आपसे डिस्कस करना चाहूँगा। यहाँ से फैक्टर्स और यहाँ से मैंने कैपिटल लिया है और यहाँ से लेबर, ठीक है। हम एज्यूम कर रहे हैं फार्मर, लेबर और कैपिटल, खाली दो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन हम समझने के लिए यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो ये मान लीजिए लेबर, ये मान लीजिए कैपिटल, ओके। तो यहाँ देखिए ज़ीरो और ज़ीरो लेबर पे ये मान लीजिए ये टेबल जो है, ये कॉलम जो है लेबर को रिप्रेजेंट करता है और ये कॉलम कैपिटल को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। अब मान लीजिए ज़ीरो लेबर और ज़ीरो कैपिटल, ठीक है, zero labour and zero capital पे प्रोडक्शन क्या आएगी, ज़ीरो आएगी, ठीक है। एक सेकेंड, हम्म, देखिए इस, इस वैल्यू के कॉरस्पॉन्डिंग आपको ढूंढना है, ओके। इस टेबल को आप फिर से देख लीजिए, यहाँ क्या आया, लेबर, इसका कॉलम ये कॉलम, ठीक है, ये कॉलम जो मैंने शेड किया लाइन ये, ठीक है, लेबर ज़ीरो, ठीक है, तो कैपिटल यहाँ से, ठीक है, यहाँ से कैपिटल, ठीक है, कैपिटल भी यहाँ से ये, ये वाला, ये वाला जो मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ वो कैपिटल का वैल्यू कितना है, ज़ीरो और ज़ीरो। कैपिटल का देख लीजिए, यहाँ रो से कैपिटल देख लीजिए और कॉलम से लेबर देख लीजिए, पहला ज़ीरो और ये कैपिटल ज़ीरो, तो आउटपुट क्या आएगा, इसके नीचे जो आउटपुट निकल के आया, ठीक है, तो ज़ीरो और ज़ीरो का आउटपुट आएगा ज़ीरो, ठीक है, जैसे यहाँ पे आया है ज़ीरो और लेबर ज़ीरो कैपिटल ज़ीरो, तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग कौन सी टर्म हमें आई, ज़ीरो, ठीक है, तो ज़ीरो प्रोडक्शन, ठीक है। इसी तरह वन और वन, ठीक है, वन और सॉरी एक सेकेंड, वन और वन को देख लीजिए, वन और वन के नीचे भी हमारी प्रोडक्शन जो है, हम एज्यूम कर रहे हैं कि जब हम एक यूनिट ऑफ लेबर और एक यूनिट ऑफ कैपिटल यूज कर रहे हैं, ठीक है, तब जो हमारी प्रोडक्शन है वो, वो इसके कॉरस्पॉन्डिंग अब देख लीजिए, देखिए वन और वन के नीचे क्या आ रहा है, वन और वन के नीचे जो वैल्यू आ रहा है वो क्या आएगा, वन आ रहा है ना, सॉरी एक सेकेंड, यहाँ अब देख लीजिए, देखिए एक सेकेंड, सिक्स और इसके बीच देख लीजिए, सिक्स और थ्री के बीच कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू क्या आएगा, सिक्स और थ्री के बीच यहाँ सेवन, ठीक है, सिक्स मतलब अगर सिक्स यूनिट्स ऑफ लेबर और three units of capital use कर रहे हैं तो जो ये प्रोडक्शन होगी, पहले अगर कोई कैपिटल, देखिए यहाँ पे, हाँ और एक चीज़ मैं आपसे कहना चाहूँगा यहाँ पे, देखिए इस टेबल को पहले समझने से पहले मैं आपसे एक चीज़ डिस्कस करना चाहूँगा। जब हम यहाँ पे प्रोडक्शन को कर रहे हैं Q is equal to F of L की, Q is equal to F of L and K, ठीक है, तो हम ये मान रहे हैं कि इन प्रोडक्शन यूनिट्स का जो है एल एंड के ये ज़ीरो नहीं हो सकती, ठीक है, क्योंकि अगर हम इनको ज़ीरो कर देंगे तो प्रोडक्शन ज़ीरो बन जाएगी, ठीक है। तो ये मतलब जैसे Q is equal to L into K, तो आप इन एल और के को ज़ीरो नहीं मान सकते, तो दोनों का कुछ ना कुछ वैल्यू आना चाहिए, ठीक है। तो चलिए इसी से अब इस टेबल को फिर से देख लेते हैं, ठीक है, zero labour and zero capital, production zero, ठीक है।
तो इसी तरह आप देख लीजिए one unit of labour and one unit of labour and zero units of capital zero, ठीक है। ये देख लीजिए वन, देखिए ज़ीरो और ज़ीरो और zero, row column wise labour और रो वाइज कैपिटल, ज़ीरो और ज़ीरो, प्रोडक्शन क्या आएगी यहाँ जो नीचे आए इसकी कॉरस्पॉन्डिंग ज़ीरो, ठीक है। अब वन और अगर कैपिटल ज़ीरो तो फिर से ज़ीरो, वन और अगर कैपिटल ज़ीरो तो फिर से ज़ीरो, क्योंकि दोनों फैक्टर्स का कोई ना कोई वैल्यू आना चाहिए। Q is equal to L into K, ये ज़ीरो नहीं आना चाहिए, मतलब दोनों का कोई ना कोई पॉजिटिव वैल्यू होना चाहिए, एल और के ज़ीरो नहीं हो सकते, ठीक है, क्योंकि फिर प्रोडक्शन नहीं होगी। ओके नाउ अब यहाँ पे ज़ीरो और ज़ीरो के कॉरस्पॉन्डिंग ज़ीरो, और इसी तरह आप देख लीजिए ज़ीरो और रो वाइज ऑफ लेबर, ठीक है, लेबर और सॉरी कॉलम वाइज लेबर और रो वाइज कैपिटल, ज़ीरो और कैपिटल ज़ीरो पे प्रोडक्शन ज़ीरो, ठीक है, ये देख लीजिए ज़ीरो, ठीक है। उसके बाद लेबर वन और कैपिटल अगर ज़ीरो है फिर तो ज़ीरो प्रोडक्शन, ठीक है। नाउ यहाँ पे थोड़ा और जस्ट अब दूसरा आप देख लीजिए, देखिए इसी तरह वन और वन कैपिटल पे, ठीक है, वन और one one labour, one unit of labour and उसके बाद one unit of one unit of capital पे, उसके बाद क्या आएगा, देखिए वन यूनिट ऑफ ये प्रोडक्शन हो रही है, ठीक है, नीचे आप इसके कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू देख लीजिए टू, इसी तरह टू और वन के बीच वन का, ठीक है। इसी तरह आप लीजिए, अब कोई भी पॉइंट ले लीजिए, यहाँ पे फोर, लेबर फोर, यहाँ से कैपिटल फोर ले लीजिए, ठीक है, फोर और फोर पे क्या प्रोडक्शन आएगा, देखिए दस, चौबीस, ठीक है, चालीस, पचास, ओके, तो ये चीज़ें, तो ये ऐसे प्रोडक्शन आएगी, ठीक है, मतलब तीन लेबर और चार कैपिटल, पहली प्रोडक्शन ज़ीरो, तीन लेबर और उसके बाद कैपिटल, कैपिटल कितना यूज़ किया, कैपिटल आप मान लीजिए हाँ फोर एंड then labour मान लीजिए थ्री, ठीक है, थ्री एंड फोर के कॉरस्पॉन्डिंग आप देख लीजिए, ठीक है, थ्री एंड फोर के कॉरस्पॉन्डिंग, थ्री एंड फोर के कॉरस्पॉन्डिंग पहले आप ये रो वाइज देख लीजिए, ज़ीरो टेन ट्वेंटी फोर, ठीक है, तो ये होती है प्रोडक्शन। ओके नाउ सिमिलरली अब आप इसमें तो कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू लेबर का कोई भी वैल्यू और कैपिटल का यहाँ से zero one two three four, ठीक है, यहाँ से ज़ीरो वन कॉलम वाइज नीचे जाइए और यहाँ से कैपिटल वाइज ऐसे रो वाइज जाइए, ठीक है। तो इसके बाद आपको हर किसी पॉइंट पे अपना अपना वैल्यू कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू जो है वो मिलेगा, ठीक है। और इसी तरह देखिए अगर हम अब यहाँ पे देखिए हम्म, एक सेकेंड, अब हम डिस्कस करेंगे इसके बाद with the help of this table हम डिस्कस करेंगे long run and short run, ठीक है, long run and short run. देखिए लॉन्ग रन और शॉर्ट रन का मतलब क्या है। ओके, सबसे पहले जो शॉर्ट रन और लॉन्ग रन का मतलब है, लॉन्ग रन का मतलब है कि शॉर्ट रन का जो मतलब है, शॉर्ट रन का मतलब है एटलीस्ट जो हमने Q is equal to K into L लिखा, ठीक है, तो ये हमने दो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन मान लिए, ठीक है। तो शॉर्ट रन में क्या होता है कि हम ये मान के चलते हैं कि कम से कम जो एक फैक्टर है वो वेरी नहीं कर सकता, ठीक है। शॉर्ट रन में मतलब हम मानते हैं कि फार्मर के पास एक ना एक फैक्टर जो भी है वो वेरी नहीं कर सकता हो। सपोज यहाँ पे मान लीजिए आप output is equal to K into L, ठीक है, के इंटू एल। तो इसके बाद इसका मतलब क्या है शॉर्ट रन का? शॉर्ट रन में हम ये मानते हैं कि जो दो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है के और एल, शॉर्ट रन में फार्मर क्या कर सकता है, वो दोनों में से जो है कम से कम उसको एक फैक्टर जो है वो फिक्स्ड रखना पड़ेगा, मतलब वो वो चेंज ही नहीं कर सकता। आप मान लीजिए लैंड, सपोज शॉर्ट रन में लैंड फिक्स्ड रहेगी, ठीक है, तो ये दूसरा फैक्टर वो चेंज कर सकता है। तो जितने भी फैक्टर्स होंगे कम से कम एटलीस्ट ज़्यादा से ज़्यादा कितना भी चाहे कर सकता है, ठीक है, कम से कम एक फैक्टर फिक्स्ड रहेगा, या तो दोनों भी फिक्स्ड रह सकते हैं ना वो तो, लेकिन एटलीस्ट एटलीस्ट एक फैक्टर जो है वो फिक्स्ड रहना चाहिए शॉर्ट रन में, ठीक है। क्यों फिक्स्ड रहना चाहिए? अब, अब यहाँ पे हम मानते हैं शॉर्ट रन में कि फार्मर के पास जो है, चलिए इतना हम मान लेते हैं कि इतना टाइम नहीं है कि वो मतलब सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन चेंज कर सके, ठीक है, वो, वो चेंज सारे factors of production in the short run नहीं कर सकता, तो कम से कम एक फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन जो है वो फिक्स्ड रहेगा, तो इसको हम कहते हैं शॉर्ट रन, ठीक है, तो शॉर्ट रन, ओके। Now जैसे यहाँ पे अब, अब इस टेबल को यूज़ करके हम शॉर्ट रन और लॉन्ग रन को समझ सकते हैं, ठीक है। आप मान लीजिए, देखिए लेबर जो है, आप मान लीजिए कैपिटल फिक्स्ड है फोर पे, ठीक है, फोर पे जो मैंने सर्कल किया फोर, और लेबर यहाँ से हम वेरी कर रहे हैं, कम से कम एक factor of production Q into K into L, ठीक है। हमने माना कि जो कैपिटल है ये हम फिक्स्ड कर रहे हैं फोर, और जो लेबर है ये हम वेरी कर रहे हैं जीरो वन टू थ्री फोर। तो देखिए जीरो लेबर और फोर कैपिटल पे पहले प्रोडक्शन जीरो, ठीक है, उसके बाद वन लेबर और फोर कैपिटल पे प्रोडक्शन टेन, उसके बाद टू लेबर और फोर कैपिटल पे प्रोडक्शन ट्वेंटी फोर, उसके बाद three units of labour four units of this, इसके कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू देखिए ट्वेंटी फोर, फोर और, ठीक है, कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यूज देखनी है, देखिए जीरो और फोर, प्रोडक्शन जीरो, क्यों जीरो? क्योंकि वो मैंने आपको बोला हम जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है वो जीरो नहीं रख सकते, एक भी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन जीरो आएगा तो प्रोडक्शन नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि इनपुट जो है हम ये मानते हैं कि ये इनपुट्स डेफिनेटली प्रोडक्शन प्रोसेस में यूज़ होनी चाहिए, ठीक है। ऐसा तो नहीं है ना कि फार्मर प्रोड्यूस कर सकता है विदाउट सीड्स, उसको सीड्स भी चाहिए, फर्टिलाइजर, ठीक है, लैंड भी चाहिए, लैंड नहीं होगा तो कैपिटल अगर होगा भी नहीं प्रोडक्शन कर सकता है, ठीक है। तो देखिए जीरो पे zero, zero units of labour और फोर यूनिट्स ऑफ कैपिटल। अब हमने माना कैपिटल फिक्स्ड है, ठीक है, हम फिक्स्ड कॉस्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है, सॉरी शॉर्ट रन की बात कर रहे हैं, शॉर्ट रन की, ओके। तो जीरो पे फोर, जीरो, और देखिए ये टेबल मैं डिस्कस कर रहा हूँ, जीरो लेबर और यहाँ से, ठीक है, जीरो लेबर और यहाँ से कैपिटल फोर, जीरो और फोर पे जीरो प्रोडक्शन। उसके बाद वन और फोर पे कितना प्रोडक्शन आ रहा है, दस है ना, यहाँ रख लीजिए दस है ना, दस, जीरो टेन। उसके बाद टू पे टू लेबर हम चेंज कर रहे हैं लेकिन कैपिटल कांस्टेंट रख रहे हैं, कैपिटल चेंज नहीं कर रहे हैं हम, हम मान रहे हैं कि हम स्टडी कर रहे हैं शॉर्ट रन को, ठीक है, इसीलिए हमको एक फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन कम से कम फिक्स्ड रखना पड़ेगा और हमने रखा कैपिटल को फोर, ठीक है, और लेबर को वेरी किया, ठीक है। इसी तरह थ्री प्रोडक्शन क्या आएगी अब थ्री पे, थ्री के कॉरस्पॉन्डिंग देख लीजिए ट्वेंटी फोर, ठीक है। इसी तरह उसके बाद forty, fifty, fifty six, fifty seven. तो लेबर को चेंज करने के साथ जो हम कैपिटल में, सॉरी, एक फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन जो हम वेरी करते हैं वो फैक्टर फिक्स्ड रखते हैं, तो इसको हम कहते हैं शॉर्ट रन, ठीक है। तो, तो इससे जो बाकी वेरिएबल्स वो हम वेरी कर सकते हैं। यहाँ पे देख लीजिए ये हमने वेरी किया और ये फिक्स्ड रखा, फोर फिक्स्ड रखा और उससे जो प्रोडक्शन आई तो वो हम रिप्रेजेंट करते हैं इन शॉर्ट रन, ठीक है। तो शॉर्ट रन, तो उसके बाद लॉन्ग रन का मतलब क्या है? लॉन्ग रन का मतलब है, लॉन्ग रन का मतलब है, लॉन्ग रन का मतलब है in the long run all the factors of production can not be varied, ठीक है। तो लॉन्ग रन का मतलब है कि all the factors of production can be varied, ठीक है। In the long run all the factors of production can be varied, ठीक है। तो इसका मतलब है कि all the factors of production can be varied, ठीक है। सो thank you, आज इतना ही। तो नेक्स्ट टाइम हम इसको डिस्कस करेंगे। So wish you all a nice and happy day.